नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ आप सब बहतर होंगे सकसल होंगे दोस्तों धोके से फिल्म मन जाने के बाद आप लोगों के मन में जो सबसे बड़ा डर और सबसे बड़ी संका और सबसे बड़ी दूईधा जो होती है वो होती है कि कहीं वो लोग हम ने हमसे सवाल किया मैंने अपने Facebook ID को Only Me पर रखा था फिर भी फिर भी उन लोगों ने मेरी फिल्म FB Friends के पास भेज़ दी अब बहुत से लोगों के दिमाग में यह ख्याल रहता है कि अब मैंने तो अपनी जो मैंने आपको बताने वाला हूँ और आपको क्या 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 इसमें सावधानि आप रखनी चाहिए वह भी इसके बारे हैं सबसे पहले तो समझ लीजे कि Only Me जब आप करते हैं तो इसका मतलब क्या होता है आपने फेस्बूक friend list को only be me पे site का रखा है तो इसका मतलब है कि आपकी जो facebook की friend list है उसको सिर्फ आप ही देख सकते हैं और कोई दूसरा आदमी तीसरा आदमी कोई नहीं देख सकता सिर्फ जो mutual friend होते हैं यानि कि जो एक दूसरे से सम्मंदी जो friend होता है यानि कि आपका कोई friend है या फिर दूसरे वाले का वही friend है तो mutual friend दिखाई देता है बाकी friend only me करने के बाद किसी अन्य आदमी को दिखाई नहीं देते हैं यह बिलकुल सच है अगर मान लो ऐसी बात है तो फिर उनके पास friends की जानकरी कैसे पहुंच जाती है तो मेरे दोस्तों हमेशा आप देखिए कि आप जो अपनी कोई भी पोस्ट करता है आपने वह आपकी फेस्बुक की टाइम लाइन पर स्यो होती है आपने फेस्बुक पर कोई भी पोस्ट की कोई भी फोटो डाला कोई भी वीडियो डाला कोई भी कैप्सन लिखा उसके बाद वह आपका कैप्सन फोटो वीडियो आपके वह पोस्ट आपकी आपके फेस्बुक के टाइम लाइन पर स्यो करती है अब सीदी सी बात है आपकी फोटो आपने फेस्बुक पर अपलोड की कूल सी ऐसे ऐसे करके तो उस फोटो के ऊपर मिश्चित सी बात है कि कमेंट भी आएंगे उस फोटो पर लाइक भी आएंगे अब फेस्बुक पर यह है कि 99% आपकी फोटो जब तक आपके एरिया तक सीमित है यानि कि वो वाइरल नहीं हो ही है तब तक आपकी इस फोटो पर आपक के फ्रेंड है वो आपके फ्रेंड के फ्रेंड है वह आपकी फोटो को लाइक भी करेंगे उसके कमेंट समसे पहले कमेंट्साप्कीक्र पर आपके जो best दोस्त है, आपके जो मुख्य मित्र है, आपके परीचित है, आपके परीजन है, आपके रिष्चेदार है, आपके relative है, वो सबसे पहले आपकी उस Facebook पोश्ट पर कमेंट्स करेंगे और लाइक करेंगे आपकी timeline पर जाकर आपकी post कोई भी देख सकता है, उसके लिए जरूरी नहीं कि आपने अगर only me कर रखा है तो वो आपकी timeline पर नहीं जा सकता है अगर आपने only me की setting कर रखी है तो आपकी timeline पर कोई भी जा सकता है और वहां जाकर आपने जो post की है, उस post को देख सकता है, उसमें comments कर सकता है और जिन logo ने comments कर रखी है, उनको देख सकता है, उनकी profile को देख सकता है जिन लोगों ने आपकी पोस्ट पर आपकी फोटो पर लाइक कर रखा है वो व्यक्ति तीसरा व्यक्ति यानि की फ्रोड करने वाला व्यक्ति आपकी इस पोस्ट पर जाकर आपकी इस फोटो पर जाकर उन लोगों की पूरी लिष्ट देख सकता है जिन लोगों ने आपकी फोटो को लाइक कर रखा है तो इस तरीके से जो धोके से फिल्म बनाने वाले लोग होते हैं जो नए-नए होते हैं उनको तो हो सकता है साथ ना पता हो पर जो पुराने सातिर है वो इसी तरह से आपके फेस्बुक फ्रेंड्स का पता लगा लेते हैं बेसक आपने अपनी फेस्बुक जो प्रॉफाइल है उसमें आपने फेस्बुक फ्रेंड्स को उनली मी तक सीमित कर रखा इस माध्यम से वो आपके फेस्बुक फ्रेंड्स तक पहूं Group पर जाते हैं आपकी पोश्ट पर जिन्होंने कमेंट्स कियानिश्चित शी बात है ज वहाँ से वो उन लोगों की पर जाते हैं जिन लोगोंने कमेंट्स किया है और वहाँ आपकी वीडियो भेजने का प्रियास करते हैं, कहिस करते हैं तो यही एक तरीका है आपके वहां तक इन लोगों आपके Facebook friends तक पहुंचने का तो इसके लिए अलग से उनको कोई PhD करने की जरूरत नहीं है अलग से कोई उनको course नहीं करना पड़ता है इतने आसान माध्यम से वो लोग आपके उस वहां तक पहुंच जाते हैं तो भाई का ज यही कारण है जिससे यह संभव हुआ है वह आपकी पोश्ट पर गए आपकी टाइम लाइन पर गए आपकी फोटो पर गए वहां जाकर आपके पोश्ट पर कमेंट्स करने वाले लोगों को देखा आपके पोश्ट पर लाइक करने वाले लोगों को देखा जो निश्चित मामले में तो जो आपको ठार्गेट करता है वो आपकी फेशबुक फ्रेंज की लिस्ट इसको पहले से स्क्रिन सोट ले ले लें चालिस पर शींप le से को पहले में जो नय नया धंदा करने पड़ेंगे कि उनके पास अगर मान लीजिए आपके फ्रेंट्स के पास वीडियो भी चली जाए तो आगे वो ना भेज़ है इसके लिए आपको अलग से कुछ करना पड़ेगा वो अलग वीडियो में आपको बता देंगे पर दो मान लीजिए कि आपके फेस्बुक प्रेंट्स की स्केंशोट उन्होंने नहीं लिया तो सबसे पहले जब आपकी दोकी से फिल्म बन जाए और आपके पास लड़की कहे कि बताईए आपके फेल्म को वारल करना है या डिलीट करना है तो आप उसको बातों में लगाकर सबसे पहले अपनी फेस्बुक को या तो कोई नहीं देख सकता है यानि कि आप अपनी प्रोफाइल को पूरा लोग कर देते हैं तो ऐसी इस्तिति में आपके फेस्बुक फ्रेंड्स को कोई नहीं देख पाएगा उनके पता नहीं लगा पाएगा अगर वो कोसिस करेंगे आपकी टाइम लाइन पर जाकर आपके पो फेस्बुक फ्रेंड्स की जो सैटिंग है उसको only me कर रखा था फिर भी सामने वाले व्यक्ति ने फ्रोड करने वाला व्यक्ति मेरे फेस्बुक फ्रेंड्स तक पहुंच कैसे गया तो इसमें आपको दिमाग खापाने की जरूरत नहीं है हमने आपको बता दिया किस तरीके से किस माध्यम से वो लोग उस हद तक जाते हैं अपने आपके फेस्बुक फ्रेंड्स तक पहुंचते हैं तो यह चीज किलियर हो जानी चाहिए अब रही बात आपके फेस्बुक फ्रेंड्स के पास वीडियो भेजने की नहीं भेजने की हम बहुत से वीडियो में आपको बता चुके हैं भेशते हैं नहीं भेशते हैं कि इन परिस्तिती में भेशते हैं अगर भेश भी देते हैं तो आपको क्या करना चाहिए तो यह सब हम पहले बता चुके हैं और एक अलग से वीडियो में भी हम आपको यह सारी चीजे बता देंगे आज की वीडियो का जो मकसद था वो यही था कि भाई का जो सवाल था कि धर मैंने अपनी फेस्बुक प्रोफाइल को ओनली मी पर सेट कर रखा था फिर भी सामने वाले साइबर अप्राधियों ने मेरी फिल्म को मेरे फ्रेंड्स के पास भेज दिया तो कैसे भेज दिया उनके पास ऐसे कौनशी टेकनोलोजी आ गई कि वो उनली मी पर रखने के बाद भी हमारी फिल्म को मतलब हमारे फेस्बुक फ्रेंड्स के पास भेज़ रहे हैं तो उनका तरीका यही है कि वो आपकी फेस्बुक की टाइम लाइन पर जाते हैं आपकी पोस्ट पर जाते हैं और वहां जाकर आपकी पोस्ट पर जिन लोगों ने कमेंट्स किया है जिन लोगों ने लाइक किया है उनका पता लगा लेता है अब सीधी सी बात है लाइक और क जानकारी के साथ, रखिये तब तक अपना खयाल, जै भीम, जै हिंद की से नसात्यों.